हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बिल्कुल कलरफुल वेजिटेबल से शादियों में मिलने वाला टेस्टी और चटपटा रेसिपी बनाएंगे। आप इसे नाश्ता या जब भी आपका खाने का मन हो तो आप घर में रखे हुए इंग्रेडिएंट से ये इजीली बना सकते हैं। और ये खाने में जितना ज़्यादा स्वादिष्ट है, बनाना उतना ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फटाफट से इसकी रेसिपी देख लेते हैं। रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक पैन, गैस ऑन करेंगे और पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। और ये देखिए पैन गर्म हो गया। हम इसमें दो चम्मच बटर डालेंगे। बटर डालकर हम इसे भी हाई फ्लेम पे अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। और ये देखिए बटर भी हमारी अच्छे से गर्म हो गया है और मेल्ट भी हो गया है। गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ एक प्याज। प्याज डालकर हम इसे एक मिनट के लिए चलाते हुए इसमें अच्छे से भून लेंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे, जिससे प्याज अच्छी तरह भून जाएगी और इसका क्रंच भी बना रहेगा और प्याज का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। और ये देखिए हमारा प्याज अच्छी तरह से भून गया है। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए गाजर डालेंगे। आप इसमें अपने पसंद का वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ बीन्स डालेंगे। यहाँ मैंने बीन्स को बारीक महीन कट कर लिया है। बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। यहाँ मैंने ग्रीन शिमला मिर्च का यूज़ किया, आप इसकी जगह रेड या येलो शिमला मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम सारे इंग्रेडिएंट को चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे ही एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे इस सब्जियों का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और ये अच्छी तरह से भुन भी जाएंगे।
इस रेसिपी को बनाने के लिए आप इसमें से जो सब्जियां आपको नापसंद है आप उस सब्जी को स्किप भी कर सकते हैं और इसमें अपने पसंद का फ्रूट या वेजिटेबल्स और भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे।
सब्जियों को चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से आप वेजिटेबल से ये रेसिपी बनाएंगे तो बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा और ये सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। और अब हम इसमें कुटी हुई एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। काली मिर्च की पाउडर की जगह आप रेड चिल्ली पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसे चलाते हुए अच्छी तरह मिला लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। और अब हम इसमें उबले हुए मकई के दाने डालेंगे। यहाँ मैंने देसी corn का यूज़ किया है, आप इसकी जगह sweet corn का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसे भी चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए अच्छी तरह मिलाते हुए भून लेंगे, जिससे corn में सब्जियों और मसालों का फ्लेवर मिक्स हो जाएगा और corn हमारा बिल्कुल ही फ्लेवरफुल बनेगा। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिला करके एक मिनट के लिए ऐसे पकने देंगे।
corn को सब्जियों के साथ पकाते हुए दो मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें आधा चम्मच chaat masala डालेंगे। आप इसकी जगह आमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें एक चौथाई चम्मच हम भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिलाते हुए हम मसालों को भी सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे। रेसिपी को और ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें आधा चम्मच नींबू का रस डालेंगे, जिससे इसमें थोड़ा सा टेंगी फ्लेवर आएगा। और अब हम इसे चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे ही एक से दो मिनट के लिए और पकने देंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर वेजिटेबल्स और corn में अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। और अब हम इसमें लास्ट में एक चौथाई चम्मच काला नमक डालेंगे। काला नमक डालकर हम इसे भी चलाते हुए अच्छी तरह मिला लेंगे। और ये देखिए, हमारा बिल्कुल शादियों में मिलने वाला corn chaat बनके तैयार हो गया है। हम इसे इसी तरह चलाते हुए चलाते हुए मिला लेंगे और इसे एक मिनट के लिए इसी तरह पकने देंगे। आप इसकी जगह चाहे तो ढक करके भी इसे एक मिनट के लिए पका सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और ये देखिए हमारा corn chaat बनके तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। विंटर का सीज़न आने वाला है और अगर आपको इस सीज़न में इस तरह का कुछ चटपटा खाने का मन हो तो आप वेजिटेबल्स कट करके इसे मात्र 5 मिनट में अपने गेस्ट के लिए या बच्चों को जब भी छोटी-छोटी भूख लगे तो आप इसे फटाफट से बनाएं। ये सभी को बहुत पसंद आएगा और ये बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए हमारा मिक्स वेजिटेबल corn chaat बिल्कुल शादियों वाला बनके तैयार हो गया है। आपके घर पे शादी हो या ना हो, आप इस तरीके की रेसिपी बिल्कुल 5 मिनट में आप इजीली घर पे वेजिटेबल कट करके इसे बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। आपके साथ आपके घर वालों को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब मैं आप सभी के साथ मिलूंगी एक और नए रेसिपी में।